हेलो दोस्तों स्वागा थे आप सभी किता फेवरेट इस टॉप में और हम सभी जानते कि आज जो है वो सुनवाई होनी थी फीचर गुरूप डील जो चल रहे है रिलाइंस के साथ में उसको लेकर और यस सुनवाई हुई है और उसमें क्या बाते निकल कर आई है वो हम जाने है क्योंकि हम सभी जानते हैं कि सिंगापूर का जो कोट है उन्होंने इस डील को जो है जो कि फीचर गुरूप और रिलाइंस के पीश में हो रही है उससे कहीं न कहीं अभी रोकने के लिए बोला था उनके हिसाब से यह पूरा यह पूरी डील थी यह बिल्कुल भी सही नह यहां पर जो भी फास फैसला होगा हम इसको मानिक करेंगे यह ती दोस्तों मानिक की ख़़ लेकर लें जानते हैं कि अलरीडी केस चल रहा था पूर की उपर और वहां से जो बात कर आई है मैं आपको उस पर लिये चलता हूँ तो देखे हुआ यह आपर क्या लिख हुआ है यह ख़़र तकरीबन साड़े पांच च्छे बजे की है आप बोल सकते हैं और जो डैली हाइपोट रीस्त्रेन फूचर गृप फ्रोप फॉम्मींट रहे विध्स्तियार करोर राइइस दील आपको तेकी लिखा हुआ है यह आपर डैली हाई को तुस्टेशाब जेज अप कि फ्यूचर रीटेल और जो रिलाइंस के बीच में देल हो रही है 24.730 करोड की उसे एक रोकने का उनने आदेश दिया था तो उसको जो है क्यो उस फैसले को वाइलेट किया गया तेखिए तो नीचे यहां पर क्या लेखा हुआ है कि जो सिंगापूर ने एक आदेश दिया कही न कहीं जो है उसका उलंगन हुआ है और इसको इसमें जो है कही न कहीं आप हो सकते हैं कि जो बयानी है कि पिशो बयानी जी उनको एक दूसी के तौर पे बताया गया है तो बिलिकुल भी पॉजिटिव ख़वर नहीं है किसके लिए फ्यूचर गुरूप के लिए प्रेंटी भी लगाई गई है और प्रेंटी की तोर पर उनसी है कहा जा किया कि आप प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड जो है उसमें आप 20 लाग रुपीस जो है वो चीज को काम लिया जाएगा तो जो ने उलंगन किया है जो एक सिंगापूर के आदेस का उलंगन करते हुए तो उस चीज को एक उलंगन मानते हुए बीस लाग कि यहां पर पनेल्टी लगाई गई है और साथी में 28 अप्रेल को जो है उन्हें ओट में हाजरी देने के लिए भी कहा गया है और साथी में ये भी कहा गया है क्यूं आपको तीन महीने की नियाई खिरासत में ना लिया ज और उनको ये भी कहा गया है कही न कहीं कि आपको नियाई खिरासत में भी लिया जा सकता है और 28 अप्रेल को उनको अभी उपस्तित होना होगा कहां पर पूर्ट में और दिन आफ्टर जो भी इनसे कोशन पूचे गया है इन सब को आंसर देने होंगे वहां पर और आंगे की चीज निकल कर आइगी दोस्तों कहीं कहीं देखिये इस पूरी डील में अभी ये निकल कर आ रहा है ठी कुछ आ गे कि दोस्तों अभी अगुख आयेगा जो आपशन नहीं लिए गया बल्कि उन्होंने जो आलरेड़ी सिंहाड़ी सिंगा पूर को उलंगन किया है उस shape उन् किया है definitely उस दिन शायद फिर आंगे की कुछ कारवाही होगी फिलहाल भी इस कारवाही में इतना ही चीज को बताए गया तो definitely अगर मैं आपसे कहूं कि रिए यह बहुत ज्यादा बुरी खबर तो यह उनके लिए भी खबर है लेकिन हम सभी जानते है कि रिलाइंस एक बड़ी कंपनी है और इसमें थोड़ी बद गरावट दिखाई देगी लेकिन अफ्टर वह अपने आपको रिकवर कर सकती है बट एक और अभी जवर्दस्त हमें गिरावट में जराने वाली इस पर्टिकुलर म्यूस के बाद में हो सकता आगे जाने के बाद में हमें इनकी पक्ष में भी फैसला जाता हुआ नजर आएगा लेकिन फिलहाल जो उन्होंने उलंगन किया है तो उस चीज का उलंगन क्यू हु और इसलिए दुस्तो आज आज देखा भी कहीं ना कहीं जो फिचरोप में जुतने भी स्टॉक्स थे इस अपोज में एक्जामपल के तौर पर आपको फिलहाल देखाता हूं अगर तो देखे वो भी आज यहां पर आपको आपको डाउन जाता हो निजर आया काफी एंड अ अभी आप सभी का यह जरू कहना देखे कि क्या हो सकता है तो देखे अगर यह डील नहीं होती है तो बहुत से लोगों की आप रोजी रोटी छें जाएगी हम यह सभी जानते हैं आपने सब कुछ इसके बारे में सुना है और आप सब को जानते भी इसके बारे में कि क्या अ और दिया था उसका पालन क्यों नहीं किया गया सो अभी तक बिलकुल भी ऐ ख्लिर नहीं किया गया है कि हाई कूट क्या फैसला लेने वाली है वो हमें डेफिनेटली एक अगली सुनवाई में पता चलने वाला है दोस्तो आपका इस particular news पर क्या reaction है मुझे comment box में जरूर बताईएगा दोस्तो अगर वीडियो पसंदे वीडियो को like करना बिल्कुल भी ना भूलें पसंद ना है तो dislike भी कर सकते हैं मिल दें बहुत जल जल जैसे ही कुई नहीं update आती है तो नए वीडियो में